noodles खाना सभी को बहुत पसंद होता है। आज हम इसी का ही हेल्दी वर्जन यानी चाइनीज़ sewai बनाएंगे, जो एकदम noodles को टक्कर देने वाली रेसिपी है। बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाली है, बनाने में भी बहुत आसान है। तो चलिए बिना देरी किए हुए बनाते हैं Chinese vermicelli. यहाँ पर सबसे पहले हमें sewai को बॉईल करना होगा, जैसे हम noodles को बॉईल करते हैं ठीक वैसे ही। तो ये मैंने एक लीटर जितना पानी लिया है, पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे sewai. यहाँ पर मैंने रोस्टेड sewai ली है। अगर आपके पास रोस्टेड sewai नहीं हो तो आप नॉर्मल vermicelli को भी लो फ्लेम पर कुछ मिनट्स के लिए ड्राई रोस्ट कर लीजिए। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे और इसे तीन से चार मिनट के लिए उबलने देंगे। vermicelli को पकने में टाइम नहीं लगता है, ये जल्दी से पक जाती है। चार मिनट बाद हम sewai को ऐसे निकाल के एक बार चेक कर लेंगे तो ये इजीली कट हो रही है। इसका मतलब sewai अच्छे से उबल चुकी है। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं उबालना है। गैस का फ्लेम अब हम यहीं पे ही बंद कर देते हैं। इसे हम स्ट्रेनर के ऊपर निकाल लेंगे। फिर उसके ऊपर आप थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दीजिए, जिससे कि ये आपस में चिपके नहीं। सेम कढ़ाई को ही मैंने ड्राई कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून ऑयल। इसके लिए हमें ऑयल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम यहाँ पर डाल देंगे एक टीस्पून बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। और लहसुन को अब हम कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। अब यहाँ पर हम डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ प्याज। तो ये मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, जिसे फाइनली चॉप कर लिया है, डाल देंगे। प्याज को भी हम दो मिनट के लिए यहाँ चलाते हुए भून लेंगे। सारी कुकिंग हमें यहाँ हाई फ्लेम पे ही करनी है। चाइनीज़ डिश में हाई फ्लेम पे ही कुकिंग की जाती है। दो मिनट प्याज को भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च और गाजर। इन्हें भी हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेंगे। सब्जियों को हमें यहाँ ज़्यादा गलाना नहीं है, इनका हमें क्रंच बनाए रखना है। यहाँ मैंने सब्जियों को महीन चॉप किया है, जिससे कि बच्चे भी अच्छे से खा लें। आप चाहे तो इन्हें लंबाई में भी काट सकते हैं, जैसे कि हम noodles बनाते टाइम काटते हैं। एक मिनट सब्जियों को भूनने के बाद अब इसमें हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप इसकी जगह एक चम्मच रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं, या आप इसकी जगह आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं।
आधा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमें देख के ही ऐड करना है क्योंकि हम इसमें सॉसेज ऐड करने वाले हैं। एक टेबलस्पून हम यहाँ पर डाल देंगे इसमें सोया सॉस। एक टेबलस्पून हम यहाँ पर इसमें डालेंगे विनेगर। ये मैंने लिया है शेजवान चटनी एक टीस्पून। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और एक टेबलस्पून हम यहाँ पर डाल देंगे टमाटो केचप। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शेजवान चटनी यहाँ पर डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसे डाल सकते हैं। और सॉसेस की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इन्हें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सॉसेस को अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी इसमें हम डाल देंगे बॉईल की हुई vermicelli. तो ये आप देख सकते हैं vermicelli को जैसे ही मैंने स्ट्रेनर के ऊपर निकाला था, इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दिया था, जिससे कि ये ओवर कुक भी ना हो और साथ में एक दूसरे से चिपकी हुई भी ना रहे। तो आप देख सकते हैं कि ये एकदम खिली खिली है। अच्छे से हम सारे सॉसेस के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही चलाते हुए पका लेंगे। एक बार आपने इस तरह से ये चाइनीज़ sewai बच्चों को बना के दे दी तो फिर ये रोज़ आपसे बनवाएंगे और noodles को तो भूल ही जाएंगे। यहाँ पर ये मैंने सूजी की sewai काम में ली है, जो नुकसान भी नहीं करती है। बच्चों को इस तरह से आप ये नाश्ता बना के दे सकते हैं। आप इनके लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। अभी बच्चों के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए हैं, बच्चे घर पर हैं, तो उन्हें इस तरह से ये आप हेल्दी noodles का ऑप्शन दे सकते हैं। दो मिनट बाद गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो यहाँ मैंने चाइनीज़ sewai को सर्व कर लिया है। ऊपर से हम इस पर कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन हो तो आप उसे भी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो एक बार आप इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure इसके बाद आप noodles को तो खाना भूल ही जाएंगे, क्योंकि ये एकदम टेस्ट में noodles जैसी ही लगने वाली है। आप देख सकते हैं एकदम खिली खिली बनी है, बनाने में बहुत आसान है, तो इसे आप ज़रूर बनाइए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।